T twenty world cup 2024 में पाकिस्तान का टीम कॉम्बिनेशन सेलेक्टर्स को काफी ज्यादा कंफ्यूज कर रहा है। किसको टीम की Playing 11 में शामिल करें, किसको बाहर निकालें, सेलेक्टर्स ये सोचकर काफी ज्यादा परेशान है क्योंकि पाकिस्तान टीम में इस वक्त काफी ज्यादा कंपटीशन बढ़ चुका है। काफी बेहतरीन किस्म के हमारे पास बॉलर्स भी मौजूद हैं और काफी बेहतरीन किस्म के बल्लेबाज भी मौजूद हैं, इसलिए काफी ज्यादा कंपटीशन है। फाड़ू किस्म का हमारा ओवरऑल कॉम्बिनेशन बनेगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में। लेकिन भाई साहब Playing 11 होगी कौन सी, कौन कौन सा पाकिस्तान का खिलाड़ी बलि का बकरा बनने वाला है, कौन सा खिलाड़ी कुर्बानी का बकरा बनने वाला है। तो अभी तक की इत्तलात के मुताबिक मोहम्मद रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी हो सकता है कि पाकिस्तान टीम में बलि का बकरा बन जाएं, कुर्बानी का बकरा बन जाएं। अब वो कैसे कुर्बानी का बकरा बनने वाले हैं मैं आपको मुकम्मल तफसीलात बताता हूं, आप खुद हैरान रह जाएंगे कि एक जो पाकिस्तान टीम की कप्तानी का मजबूत उम्मीदवार था रिजवान, वो Playing 11 में शामिल नहीं होगा, तो दूसरा पाकिस्तान का साबिक कप्तान जिसको बिना किसी वजह के कप्तानी से हटा दिया गया, ये दोनों पाकिस्तान की Playing 11 का हिस्सा नहीं होंगे। तो फिर हिस्सा कौन होगा भाई साहब, कौन कौन Playing 11 का हिस्सा होने वाला है? काफी ज्यादा आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि पाकिस्तान टीम में से तो हो क्या रहा है, सेलेक्टर्स बेचारे करें तो करें क्या। अगर हम ओवरऑल पाकिस्तान टीम की कॉम्बिनेशन की बात करें तो मजबूत उम्मीदवार हम पहले देख लेते हैं कि पाकिस्तान टीम की Playing 11 के लिए कौन कौन से मजबूत उम्मीदवार हैं। आप जरा हैरान रह जाएंगे कि हमारे पास इतने बेहतरीन किस्म के इस वक्त बल्लेबाज, बॉलर्स और ऑलराउंडर्स मौजूद हैं। एक कमी है पाकिस्तान टीम की Playing 11 में, वो भी आगे मैं आपको डिस्कस करा जो है वो करके बताता हूं कि ये जो हमारी कमी है ना वो बहुत बड़ी कमी है जो हमें बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। अब अगर हम कुछ Playing 11 के मजबूत उम्मीदवारों की बात करें तो नो डाउट बाबर आजम कप्तान बन चुके हैं तो वो मजबूत उम्मीदवार होंगे। सैम अयूब भी उनके साथ खेलते हैं तो वो भी मजबूत उम्मीदवार होंगे Playing 11 के लिए। और इसके अलावा उस्मान खान मजबूत उम्मीदवार हैं, फ़खर जमान मजबूत उम्मीदवार हैं Playing 11 के लिए और मोहम्मद रिजवान भी मजबूत उम्मीदवार हैं Playing 11 के लिए। अब आगे जरा सुनिएगा, आप हैरान रह जाएंगे कि ये हो क्या रहा है, आप खुद भी कंफ्यूज हो जाएंगे। इसके साथ साथ आजम खान मजबूत उम्मीदवार हैं और उसके साथ साथ इफ्तिखार अहमद भी मजबूत उम्मीदवार हैं Playing 11 के लिए। और इसके अलावा ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो इमाद वसीम और इसके साथ साथ शादाब खान पाकिस्तान के मजबूत उम्मीदवार हैं Playing 11 में खेलने के लिए। जबकि बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स में आपको बताया कि मोहम्मद आमिर हो गए, शाहीन शाह अफरीदी हो गए, मोहम्मद वसीम जूनियर हो गए, नसीम शाह हो गए और इसके अलावा हारिस रऊफ हो गए। तो ये जो हमारे बॉलर्स हैं, हमारे पास बेहतरीन किस्म के इस वक्त बॉलर्स मौजूद हैं जो कि मजबूत उम्मीदवार हैं पाकिस्तान की Playing 11 में खेलने के लिए। लेकिन इनमें से भाई साहब खेलेगा कौन? ये तो हमने तेरह चौदह खिलाड़ियों का नाम ले लिया। अब ग्यारह खिलाड़ी कौन से होंगे जो पाकिस्तान टीम की हंड्रेड परसेंट Playing 11 का हिस्सा होंगे? अब जरा आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे और आप अपनी राय जरा कमेंट में लाजमी तौर पर कर दीजिएगा कि ये जो बातें हैं वो बिल्कुल ठीक हैं।
और पाकिस्तान टीम का कॉम्बिनेशन किस तरह का बनने वाला है और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप लाजमी तौर पर कर दिया कि नहीं, ये बिल्कुल फ्री होता है यार, बंदे का थोड़ा बहुत हौसला बढ़ जाता है कि देखने वाले हमें देख रहे हैं और पसंद भी कर रहे हैं। अब Playing 11 को जरा आप सुने पाकिस्तान टीम की। Playing 11 कुछ ऐसे होने वाली है कि आपको पता है कि बाबर आजम और सईम अयूब ओपनिंग करेंगे, ये बात तो चलो हो गई, कोई मसला नहीं, ये तो तकरीबन 90 परसेंट कन्फर्म है। लेकिन वन डाउन पर कौन खेलेगा भाई साहब? वन डाउन पर काफी ज्यादा हमारे पास कंपटीशन मौजूद है। आपको पता है कि उस्मान खान को हमने शामिल कर लिया पाकिस्तान टीम में, अच्छा भला वो दुबई में खेल रहा था, लेकिन उसको पता नहीं क्या हुआ कि पाकिस्तान टीम में आ गया। I hope कि वो अच्छा परफॉर्म करें और पाकिस्तान टीम के लिए बेहतर से बेहतर परफॉर्म करें। उस्मान खान एक हो गए वन डाउन पोजीशन के लिए, फखर जमान हो गया और इसके अलावा हो गए मोहम्मद रिजवान। अब ये तीन ऐसे खिलाड़ी हैं जो वन डाउन, वैसे तो ये एज ओपनर खेलना चाहते हैं, तीनों के तीनों हमारे ओपनर्स ही हैं, लेकिन अब इनके जो है वो कंपटीशन की वजह से इनको वन डाउन पोजीशन पर खेलना है। तो भाई साहब वन डाउन पोजीशन पर इनमें से दो ऐसे खिलाड़ी होंगे जो वन डाउन और टू डाउन पर खेलेंगे और एक बेचारा बाहर जाएगा। अब जहां तक बात है फखर जमान की, तो फखर जमान को left and right hand combination की वजह से और उनकी मजबूत पावर हिटिंग एबिलिटीज की वजह से पाकिस्तान की टीम ये चाहती है कि वो Playing 11 का हिस्सा रहें, जबकि उसके साथ साथ उस्मान खान को हम अब इतनी दूर से लाए हैं तो भाई साहब उसको Playing 11 में तो शामिल करना है ना, तो वो भी मजबूत उम्मीदवार है पाकिस्तान टीम की Playing 11 के लिए। तो अगर ये दोनों मजबूत उम्मीदवार हैं Playing 11 में शामिल होने के लिए, तो भाई साहब कुर्बानी का बकरा क्या मोहम्मद रिजवान बनने वाले हैं कि मोहम्मद रिजवान पाकिस्तान टीम की Playing 11 का ही हिस्सा नहीं होंगे। ये काफ़ी ज़्यादा खबरें इस वक्त आ रही हैं कि मोहम्मद रिजवान को शायद कुछ मैचेस में पाकिस्तान टीम की Playing 11 में शामिल ना किया जाए। अभी आप आगे सुनिएगा, आगे भी ज़रा आप थोड़ा बहुत हैरान होंगे पाकिस्तान टीम की Playing 11 के हवाले से, क्योंकि मोहम्मद रिजवान इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ये वही खबरें आ रही हैं कि शायद फ़खर जमान को या फिर उस्मान खान को ही Playing 11 में शामिल नहीं किया जाएगा और मोहम्मद रिजवान शामिल हो जाएंगे। लेकिन ज़्यादातर यही खबरें हैं कि मोहम्मद रिजवान Playing 11 में शायद शामिल नहीं होंगे। और इसके साथ साथ अब इसके बाद आ जाते हैं, जैसे तीसरे नंबर पर फखर जमान आ गए फॉर एग्जांपल, चौथे नंबर पर आ गए उस्मान खान, पांचवें नंबर पर आएंगे इफ्तिखार अहमद और छठे नंबर पर आएंगे आजम खान। अब इसके बाद जो है वो कंपटीशन थोड़ा और ज्यादा मजीद बढ़ जाता है, कंफ्यूजन थोड़ी और बढ़ जाती है कि अब जरा कैसे होने वाला है। क्या हमने दो दो ऑलराउंडर्स खिलाने हैं और तीन सिर्फ फास्ट बॉलर खिलाने हैं, या फिर एक ऑलराउंडर हमने खिलाना है और फिर उसके बाद चार फास्ट बॉलर खिलाने हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा जो बातें हैं ना वो बड़ी कंफ्यूजन वाली हैं। और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान टीम की सबसे बड़ी कमजोरी है मैं आपको बता रहा था, वो कुछ ऐसे है कि पाकिस्तान टीम के पास कोई भी भाई साहब स्पिनर प्रॉपर किस्म का मौजूद नहीं है। पूरी दुनिया में अगर आप देखें सारी की सारी टीमों के पास एक प्रॉपर और बेहतरीन किस्म का स्पिन बॉलर मौजूद है, लेकिन हमारे पास ऑलराउंडर्स हैं, बेशक शादाब खान हो या इमाद वसीम हो या ऑलराउंडर्स हैं, एक प्रॉपर किस्म का कोई भी इन दोनों में से स्पिनर नहीं है। तो स्पिनर की कमी पाकिस्तान टीम को काफी ज़्यादा सताएगी, ये मैं आपको अभी से बता रहा हूँ। अब अगर हम इमाद वसीम और शादाब खान दोनों को उन कंडीशंस के हवाले से पाकिस्तान टीम की Playing 11 में शामिल कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद बॉलिंग में काफ़ी ज़्यादा और कंपटीशन बढ़ने वाला है, क्योंकि हमारे पास पांच बॉलर्स हैं और उनमें से तीन खेलेंगे। पांच बॉलर्स कौन से हैं? मोहम्मद आमिर हो गए, नसीम शाह हो गए, हारिस रऊफ हो गए और इसके अलावा मोहम्मद वसीम जूनियर हो गए और शाहीन शाह अफरीदी हो गए। अब इन पांचों में से खेलेंगे सिर्फ और सिर्फ तीन बॉलर्स, तो वो तीन कौन से होंगे? अब अगर हम बात कर लें शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद आमिर और आपको बताया कि नसीम शाह की, तो तीनों के तीनों जो बॉलर्स हैं वो नई बॉल के बॉलर्स हैं। पहला दूसरा ओवर ये लोग लाजमी तौर पर करवाते हैं, तो इनमें काफी ज्यादा कंपटीशन है। और हारिस रऊफ ऐसे बॉलर हैं जो डेप्थ ओवर्स में आपको बताया कि डेप्थ ओवर स्पेशलिस्ट उनको कहा जाता है और मिडल ओवर में भी वो पाकिस्तान टीम के लिए काफी अच्छे ओवर करा जाते हैं। उनका कैरियर आप देख लें तो वो मिडल ओवर्स और डेप्थ ओवर्स काफी बेहतरीन किस्म के कराते हैं और नई बॉल वो इतने अच्छे तरीके से नहीं करा पाते, तो वो तो हंड्रेड परसेंट पाकिस्तान टीम की Playing 11 में आ गए। और उसके साथ साथ मोहम्मद वसीम जूनियर के भी चांस कम है, ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट है, तो उनको भी हम थोड़ी देर के लिए अभी बाहर रख देते हैं। जबकि अब असल जो कंपटीशन पैदा होने वाला है ना वो है शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद आमिर और नसीम शाह के दरमियान के इन तीनों में से अब पाकिस्तान टीम की Playing 11 में कौन खेलेगा। अब ये तीन जो है वो नसीम शाह हो गए, मोहम्मद आमिर हो गए या फिर शाहीन शाह अफरीदी हो गए, ये तीनों के तीनों नई बॉल के बॉलर हैं। मोहम्मद आमिर को अब हम इतने यार वो जो है वो उसको तीन साल बाद हमने रिटायरमेंट वापस दिलवाई है, तो उसको अब Playing 11 में तो हमने शामिल करना ही करना है। ऐसी वैसी तो कोई बात नहीं है कि हम उसको Playing 11 में ही शामिल नहीं करेंगे। जबकि नसीम शाह की आपको पता है हाइप काफी ज्यादा है, इंजरी के बाद वो अब देखते हैं कि किस तरह का परफॉर्म करते हैं, तो चांसेस यही हैं कि वो भी शायद पाकिस्तान टीम की Playing 11 का हिस्सा होंगे। तो फिर और बचता कौन है भाई साहब? और बचते हैं शाहीन शाह अफरीदी, जो कि बलि का बकरा, आप कुर्बानी का बकरा समझें या जो समझें वो बनेंगे और पाकिस्तान टीम की, क्योंकि इस वक्त Shaheen Shah Afridi out of form चल रहे हैं, उनकी बॉलिंग कोई खातिर ख्वाह नहीं है। जो आप देखेंगे कि पहले अगर हम पहले वाले शाहीन शाह अफरीदी को देखें और अब वाले में देखें तो अब वाला शाहीन शाह अफरीदी बॉलिंग के मामलात में काफी ज़्यादा कमजोर पड़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, तो शायद वो पाकिस्तान टीम के Playing 11 में ही शामिल नहीं होंगे। ये बिल्कुल ये बहुत बड़ी खबर है। लेकिन उसके साथ अगर पाकिस्तान टीम ये फैसला करती है कि हम एक स्पिनर या फिर एक ही ऑलराउंडर के साथ जाएंगे तो और चार फास्ट बॉलर के साथ जाएंगे, तो फिर शाहीन शाह अफरीदी को अगेन पाकिस्तान टीम में जगह मिल सकती है Playing 11 में। वरना भाई साहब कंपटीशन काफी ज्यादा है, जो अच्छा परफॉर्म करेगा वो खेलेगा, जो भी एक दो मैचेस में थोड़ा बहुत बुरा परफॉर्म करेगा उसकी लंबी छुट्टी हो जाएगी पाकिस्तान टीम की Playing 11 से और उस बेचारे को मौका भी नहीं मिलने वाला। तो कंपटीशन काफी बढ़ चुका है। आपको क्या लगता है पाकिस्तान टीम का बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या है, बेस्ट Playing 11 कौन सी हो सकती है जो T20 World Cup 2024 में पाकिस्तान टीम के लिए खेल सकती है? अपनी राय आप कमेंट में लाजमी तौर पर दीजिएगा और खेलों से जुड़ी तमाम खबरें सबसे पहले देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी तौर पर कर दीजिएगा।